हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं एबेंस होल्डिंग इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स और रिजल्ट्स के अंदर लैक्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी के परफॉर्मेंस को यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी देखने वाले हैं। ये है एफ वाई ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट और ये है एफ वाई ट्वेंटी टू का रिजल्ट, ठीक है। अभी यहाँ पर से साल दर साल कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा है वो भी आप लोगों को मैं बताऊंगा। कंपनी की इनकम से शुरुआत करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर में 57,284.74 मिलियन सॉरी लाख रुपीस का कंपनी का टोटल इनकम देखने को मिलता है। जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम है वो दुगने से भी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती हुई नजर आ जाती है और ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी कंपनी की इनकम में 95% का बढ़ोतरी होता हुआ नजर आ जाता है। मतलब ऑलमोस्ट इनकम एंड यहाँ पर क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर दोनों ही जगह पर कंपनी की इनकम दोगुनी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो purchase of stock in trade and inventory cost and अलग अलग कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर 54,739.07 मिलियन रुपीस का कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिल जाता है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम में यहाँ पर वो मतलब बढ़ोतरी होती हुई नजर आ रही है, वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़े हैं, तो ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो 2257.95 लाख रुपीस का कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के नेट प्रॉफिट्स में 45% की बढ़ोतरी होती हुई नजर आ रही है। और साल दर साल कंपनी के परफॉर्मेंस को देखोगे तो वहां पर भी कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छी तरीके से ऑलमोस्ट 10,000 लाख रुपीस का बढ़ोतरी होता हुआ नजर आ जाता है। बाकी यार ओवरऑल इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर ईपीएस की बात करें तो वो यहाँ पर से 4.66 रुपीस के देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बढ़े हैं और ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी कंपनी के ईपीएस में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। ओवरऑल इस कंपनी का जो रिजल्ट है वो मेरे हिसाब से तो भाई एक अच्छा रिजल्ट है। कंपनी के शेयर में ऐसा नहीं बोल सकते कि बहुत बढ़िया रिजल्ट प्रेजेंट किया है, बट डिसेंट इस कंपनी ने रिजल्ट प्रेजेंट किया है। इन्वेस्टेड हो जरूर से होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो और कंपनी के शेयर में अभी के लिए न्यू इन्वेस्टमेंट मत करना, गिरावट पर खरीदारी करनी है तो यार मेरे को ऐसा लगता है कि यार इस कंपनी के शेयर में यहाँ पर मत खरीदारी करना। मेरे को ऐसा लगता है होल्डिंग कंपनियों के अंदर पैसा करने ख-, मतलब लगाने से अच्छा आप लोग यहाँ पर डायरेक्ट इंडाइसिस के अंदर निफ्टी 50 के अंदर या निफ्टी नेक्स्ट 50 वहाँ पर आप लोग पैसा लगाओगे तो लॉन्ग टर्म में ज़्यादा पैसा बनेगा, मेरा ऐसा ओपिनियन है, ठीक है। बाकी एबेंस होल्डिंग के अंदर इन्वेस्टेड हो, हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड के साथ आप लोग होल्डिंग को इन्वेस्टमेंट को होल्ड एंड कंटिन्यू करके चल सकते हो, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय लव, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.